ये क्वेश्चन GATE 2021 में पुट हुआ है, कंपाइलर डिजाइन का क्वेश्चन है ये। आपसे क्या पूछ रहे हैं, पहली स्टेटमेंट है every S L R one grammar is unambiguous but there are certain unambiguous grammars that are not S L R one. ये स्टेटमेंट एकदम ठीक है, मैं आपको कंपाइलर डिजाइन में समझाऊंगा। S L R one grammar का मतलब क्या होता है, जब हम कोई S L R one parser उसके लिए डिजाइन कर पा रहे हो, और जो भी हम S L R one parser बनाएंगे किसी भी ग्रामर के लिए, तो कंडीशन यही होती है कि ग्रामर मस्ट बी अनएम्बिगुअस, ठीक है। एम्बिगुअस ग्रामर के लिए S L R one parser नहीं बनता है, क्योंकि कोई ना कोई कॉन्फ्लिक्ट जरूर पैदा होगा, एस आर कॉन्फ्लिक्ट या आर आर कॉन्फ्लिक्ट। डिटेल में आपको कंपाइलर डिजाइन में आराम से समझाऊंगा। अच्छा जी, और एस, तो सारी आ, मतलब S L R one grammars जो भी होंगी वो सारी की सारी अनएम्बिगुअस तो होंगी। और चलो मैं ऐसे दिखाता हूँ, ये देखो, ये हो जाएंगे हमारी अनएम्बिगुअस ग्रामर्स। तो सारी अनएम्बिगुअस ग्रामर्स S L R one नहीं होती, कुछ एस एल आर वन मतलब कुछ अनएम्बिगुअस ग्रामर्स हैं जो एस एल आर वन है। अगेन मैं दोबारा से बोलता हूं, सारी अनएम्बिगुअस ग्रामर्स S L R one नहीं होती, ये बात बिल्कुल ठीक है, इसी डायग्राम से आपको समझ, इसी वेन डायग्राम से समझ में आ रहा होगा। बट जो भी एस एल आर वन होगी वो अनएम्बिगुअस जरूर होगी, ठीक, ओके। तो स्टेटमेंट बिल्कुल ट्रू है, डिटेल हम कंपाइलर डिजाइन में आराम से देखेंगे। नेक्स्ट स्टेटमेंट क्या कह रहे हैं, For any context-free grammar, there is a parser that takes at most order n cube time to parse the string of length n. Again, this statement is also true. देखो, हमारे पास एक एल्गोरिथम होता है CY की एल्गोरिथम। ये मैं आपको कंपाइलर डिजाइन में या toc में जहां पे भी मेरे को ठीक लगेगा मैं आपको ये एल्गोरिथम दिखाऊंगा। ये एल्गोरिथम एक्चुअली क्या है, ये एक मेंबरशिप एल्गोरिथम है। मेंबरशिप एल्गोरिथम मतलब कोई भी स्ट्रिंग आप दे दो और एक ग्रामर, कोई कंटेक्स्ट फ्री ग्रामर दे दो, और ये बता देगा कि ये स्ट्रिंग इस कंटेक्स्ट फ्री ग्रामर से जनरेट होगा या नहीं होगा, ठीक है। तो ये एल्गोरिथम बहुत अच्छा एल्गोरिथम है। कोई भी कंटेक्स्ट फ्री ग्रामर दे दो तो समझ रहे हो, कोई भी मतलब चाहे एम्बिगुअस दो चाहे अनएम्बिगुअस दो, कैसे भी ग्रामर दे दो, ये बड़े आराम से बता देता है। और ये टाइम कितना लेता है, ये टाइम लेता है ऑर्डर एन क्यूब। ये सारा प्रूफ एक एक बात का एक एक चीज मैं आपको आराम से जब मैं toc और कंपाइलर डिजाइन पढ़ाऊंगा वहां बता दूंगा आपको, ठीक है। वैसे बहुत ज्यादा डिटेल में हमें जाने की जरूरत नहीं है सीवाई के एल्गोरिथम की, क्योंकि बहुत ज्यादा क्वेश्चंस नहीं आते, बट स्टिल मैं आपको चला के दिखा दूंगा, एटलीस्ट आपको समझ में आ जाए कि ऑर्डर एन क्यूब टाइम इसमें क्यों लग रहा है, ठीक, ओके, थैंक यू।